वो खुद लुट गया, भगवां के औरे उटेरी, सलामें मौत के तीज बरस बात कैसे लुटा भगवां? इन में आयक कर दिया भगवां का हजाना कौम चुरा कर ले गया, भगवां की अन्पोर की ताविश्ट कौम आई शुदेरी, इंडिया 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 वाँ दोरिक एसे लुट गये, भगवां के तीन सा करोड देखिए भगवां के गोरे मुखे लेड़े नमस्कार मैं हूँ रवी शर्मा ऐसा कहा होता है कि मारने के बाद भी पर्यूप जाए लेकिन भगवां रज्जीश उस ओषो के साथ यही हुआ है आरोख है कि गंतक जो ओषो के साथ उसके चेले बन कर भूग रहे थी उन्होंने ही ओषो से घंतारी कर दी और ओषो का खजाना रूप लिया भूशो के भक्त बेचान है भगवां में मन नहीं लगागा क्योंकि भक्तों के भगवां लूट गए है विदेशी दुखेरे भगवां को लूट गए है भगवां रजणी शुर्फोशों के दुनिया भर में फैले लागवां अप्तों बेर से चैन है विजदी इस बात पर कि क्या पागई उनके भगवां लुट गए क्या वागई कुछ भक्तों ने पर्जी दस्तावेदों के जरी भगवां के तीन गवगवां लुट गए है क्या वो वागई भगवां का ख़दाना धीरे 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 विदेश पहुचा रही है और सबसे बड़ा सवाथ कि रिल्जाम में सच्चाई किती है उने सिर्थ ओशो आश्राम के ट्रस्टियों में अपने खुद यद नीजी कमटी बना कर ट्रस्ट की करोड़ों कित्या की संपती अपने नीजी कमटीयों में ट्रांसफर कर दिए अगर योगयों शक्तराम के शक्त की बातों पर एकिन करें तू भगवान रुचुके हैं ओशो को उनी के कुछ प्रग्तों ने रूट लिया है उस विदेशी भग्तों ने बतायदा भगवान की फरजी वसियत बनाई और इस वसियत में भगवान सारी विदासत अपने नाम रिकडाली और वो विदेशी भग्त लगातार ओशो की दौलत को विदेशो में रेजिस्टर्स अपने कमटीयों के खातों में बेंज रहे हैं और इनी ट्रस्टियों में कुछ विदेशी नागरिकों के साथ मिलकर ओशो की बौधिक संपदा याने की इंटेलेक्शुल प्रॉपोडे राइट्स को भी फिजरलें में स्थाना दिव किया योगेश खुद ओशो के भक्त हैं और कई दाशिकों के वो ओशो फिजर रहे हैं लेकिन उनके इस्थाम बेहत स्थानी खेश हैं ओशो के लाखों ठक्त योगेश के इंजाम लगाने के बात से ही सकने में हैं लेकिन योगेश के इंजाम अबैपायार में तब्दील होकर अधार की चौकट तक पहुंच चुके हैं योगेश का अगुप है कि ओशो के दीन चिशियों माइकल ओफिन और्फुस्वामी आनजयश जाउश मेंडू्ब और्फुस्वामी प्रेम ममडो और किलीप तोलकस और्फुस्वामी प्रेम 老師 की जायदा करने के लिए वाकायदा ओशो की जाली वश्यत बनाई और ओशो के दस्तखत कर सब कुछ अपने नाम कर डाला ये लेखिए यही है ओशो की वो वजियत जिसमें ओशो अपना सब कुछ अपने तीन विदेशी ख़क्तों के नाम कर गए ये लेखिए ये हैं ओशो के दस्तखत लेकिन क्यों ओशो ने ऐसा जिए गिया इसका पूरी जबाब मौजूज नहीं है जाहिर है ओशो के साथ रहे उटे जब तर पुराने शिश्यों के गले से ये पास दीचे नहीं उतर रही कि ओशो अपनी वज़ियत भी बना सके मैं तो कलता भी नहीं कर सकती कि ओशो में कोई विट की होगी जब आने ओशो के विल की बात सुने तो आई वस देरी शॉट कि ये जिए जाना है कहां से आगी इतने सालों के बात और मुझे बिलकुल जिसको काईब एनर एकदम ठीलिंग थी कि ये जो ठीलिंग बना से लिए अब सुनिए कि आरोप के मताबिक आपके ओशो की बस्यत में इस तिकड़ी ने क्या कुछ अपने नाम कर जाला है अगर योगेश ठकतर उस्वामियों ने इस इस के दावे पर यखित करें तो ओशो की संपधा हर दो रुपयों में जाती है और ओशो की विरासत में छोड़ी गई बाउट एक संपधा बेश कीमती है ओशो की विवादित वस्यत के मुदाबे ओशो ने 9000 घंटों के और यो प्रवचन छोड़े हैं जो सीडीज की शक्ल में बाजार में बेचे जाते हैं जिनकी अनुमानिक कीमत करीब 200 करोड उपय है इसके अलावा ओशो के 1870 घंटे के विडियो प्रवचन भी हैं जो सीडीज की शक्ल में बाजार में बिखते हैं और इनकी अनुमानिक कीमत है करीब 500 करोड इंडिया ग्रेंगी में ओशो के लिखी 650 किताब यह भी ओशो छोड़ गए हैं जिनकी कीमत करीब 100 करोड उपय बताई जाती है और यह अलग गलग पैसक भाशाओं में अनुमादित हुच्टी है ओशो की बनाए सिगनेचर बेंटिंग्स जिनके दर्राश्टी बाजार में कीमत 10 करोड उपय है ठान के लिए बनवाया ओशो का खास संगी ओशो की ठान की खास विधियां और उने का मेंकेशन रिजॉट जिसकी कीमत 1000 करोड उपय से जादा बताई जाती है यह सब कुछ ओ ओशो के वसियत नामे की मतादि यह सब अब ओशो के तीन विदेशी चेलों का है लेकिन सवाद यह है कि क्या वो वसियत असली है जो कि शक्तर समेट ओशो के चैस्तर पुराने साधित मांते हैं कि साथ 1989 में बना ओशो का वसियत नामा जाली है और उसे ओशो फ्रैंड पर करने की नियत से बनाया गया है पहला ख्यार मुझे आया कि अगर इनके पास विल थी तो अमेरिका में जब क्रेटमार्क केस चब रहा था और यह हार ने लगे थे तो वहां को नहीं यह प्रोग्रस कि यह एक बात ही पुरा सबूत है कि यह विल बात में बना गए और जूट के तेरी साल बात उनका सब कुछ जी दिया है उनके प्रबचरों के आडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स उनकी पेजिंग्स और किताबों के साथ साथ ओशो का फूने बाला आश्रम सब कुछ विदेशी भक्तों का हो चुका है यह और बात है कि किसी को इस वस्यत पर यकीन नहीं हो रहा क्योंकि अपनी पूरी सिन्दी की ओशो लगातार यही कहते रहे हैं कि उनका न कोई वारिष होगा और न कोई पस्याद का I don't accept any followers I don't accept any previous successors or predictions are not needed लेकिन अब जो वस्यत सामने आ चुकी है तो सच का सामने आना भी ज़रूरी है सच सामने बलाने की माँ को लेकर ही योगेश ठाकों ने अदालत के दर्वाजे पर बस्तर दी है अदालत के आदेश पर अपायार हो चुकी है और अब पुलिस इस तैकिकार भी चुकी है यह असली है यह लगी वरूज है इंडिया न्यूस दिली इल्जाम है कि सब की आखों के सामने हजारों लोगों की माजूदगी में बोरे लुटेरे तीन सो फरोड बेहर खामोशी से लूट गए लेकिन इल्जाम को गहरे संचित तो यह मामला महद है तीन सा फरोड का नहीं क्य इंडिया अगर भगवान की विरासत की बात करें तो मामला अर्ग रुटेयों में जा पहुंचेगा कई इस भज्यत के इस खेल का असल मक्सल वही तो नहीं आए बताए कि मामला असल में है कितना पाई भगवान की चौखट पर गोरे लुटेरे गोरे लुटेरों ने लूटे दीन सा गरोड विरेश भेजी गई भगवान की दॉलर तो नहीं के हुआ भगवान से धोखा उने के ओशो फ्रेंट्स काउंडेशन के ट्रस्टियों का इल्जाम है कि इनी तीन गोरों ने ओशो की वर्जी पर्जित बनाई ताकि दुनिया फर में दिखरी बड़ी ओशो की अर्पों की विरासत पर गबजा किया जा सके आरोग है कि इसके लिए बाकाइबा फुक्ता साजिश रची गई और इसी साजिश की पहली किष्ट के दौर पर ओशो की दौलत से तीन सो करोन रुपए विदेश भेज भी दिये गए आरोग तो यहां तक है कि इनों ने मिलकर साजिश के तहट ओशो के पूरे सामराज्य को गबजानी की साजिश रची थी दरसल ओशो के करीम 172 देशों में भक्त हैं और तमाम मुलकों में ओशो की ट्रस्ट बनी हुई है यह सबी ट्रस्ट और संस्थाइं ओशो की ओडियो वीडियो प्रवचन के साथ साथ ओशो की ट्राण वीडियों का इस्तेमाल भी करते हैं अगर ओशो की थमाम विरासतों पर इन तीन लों का खबदा होगा तो यकीनँ दुनिया में कहीं भी इन विरासतों का इस्तेमाल करने वाली सथाओं को उन वीडियो आजियो या धान विदियों का इस्तेमाल करने के लिए इनसे एजाज़त लेनी पड़ेगी दूसे अरफादों में ओशो प्रैंट पर इन दीनों का पूरी तरह कज़ा हो जाएगा और इंजाम है कि इसी के तहट वजियत का ये पूरा ताना बाना रचा गया और ओफादों की तीनों का इरादा जानी वजियत स्टेट की कोर्ट में पेश कर ओशो के ट्रेट मार्क हासिल करने का था लेकिन उससे पहले भी पूरे के ओशो फ्रैंट्स पाउंडेशन को इसकी भनक लग गई जिस वजियत को पूरे के ओशो फ्रैंट्स पाउंडेशन की त्रस्की वर्जी बता रही है उस वजियत में ओशो बाड़ेशन इंटरिशनल के उपाद ठेक्श माइकल ओड़ाइन और्फरस्वामी जैश को वजियत का एक्जिक्यूटर बनाया गया जबकि जॉन एंट्रियूज और्फरस्वामी अमरतों और फिलिप और्फरस्वामी फ्रेम निरेंग को वसियत का गवाख बनाया गया है ओशो की मौत 19 जनवरी 1990 में हुई थी जबकि विवाजित वजियत कहती है कि उस पर ओशो ने दस्टकत 16 जूट 1989 को प्रिये थे और वजियत को नियो सन्यास इंटरनेशनल फाउंडेशन के नाम पर दिखाया गया है यहीं बजहें कि ओशो प्रेंट फाउंडेशन के ट्रस्टी इसके वजियत होने का दावा कर रही है अब ये अचानक बिल्चा प्रियूस करना 23 साथ बाद ये अपने आप में कुछ कहती है और मेरे साथ तो ये कहती है कि भाई ये फ्रॉड है ये नहीं हो सकता ओशो की फर्जी बस्यत और 300 करोड की रूट के मामने में ओशो प्रेंट्स फाउंडेशन ने पुणे की अदालत में केस ताकित किया हुआ है और मांगी गई है कि ओशो की दौलत को विदेश जाने से रोका जाए आगे बताएंगे कहा गायब हो गई ओशो की बेश्टी ती किताबें और हीरे जड़ी खड़ियां देखते रहें जड़ी मनुचुटलेश के साथ गौराप बंडे इंडिया जी हीरे जड़ी घड़ियां तोपियां और चश्मे आखिर ओशो का एस्तवमार कया का बताएंगे बेक्ते उस पार आप देख रहेंगे साल 1927 ये वो साल था जब अमेरिका ने आसा और मत्पी जेगा ओशो के आस्रम को तबाह किया और उनको भारत डिपोर्ट कर दिया उसको कहते हैं उनके पास में हीरे जड़ी घड़ियां और काफी बेश्किन की ज्रेसे लेकिन जब वो इंडिया सब जानते हैं कि वो तारा सामान फ्यूर के साथ आए आज वो सामान का कोई नहीं जाए करोरों का वो भाज़ाना आखिर गया का किसी को नहीं पालू कहा गई ओशो की रद्ब चरे घरियां कहा गई ओशो की हीरे चरे तोपियां कहा गया ओशो के वो हीरे चरे चश्में कहा गया ओशो का महगी द्रस का साथाना ओशो शायद दुनिया के अखेरे ऐसे आगधात्मिक गुरू नहीं है जिने फक्तों ने पहने के लिए महगी सी महगे कपड़े महगी सी महगी घणिया और गाले के तोंबे पेश किये और ओशो ने उन्हें पहने से कभी इंकार नहीं किया वजह ये कि ओशो की नज़र दे हीरा और पत्थर दोनों एक ही थे लेकिन आरोग है कि ओशो के कुछ फक्तों के लिए हीरे गिरे और पत्थर पत्थर और उन्ही फक्तों ने ओशो के उस हजाने को साथ कर राज़ जी हाँ अगर उसका कोई नाम निशान तक नहीं है साथ 1987 में जब ओशो को अमेरिका से भारत प्रेपोच किया गया तब ओशो के साथ उनकी मेंगी घरियों और कप्लों का बेश फीवती ख़जाना भी था ओशो के फक्तों का रावा है कि ओशो की एक एक प्रेस करोणों की भुवा करती थी क्योंकि उनमें हीरे जैसे बेश फीवती रत प्रचने जाते थी ऐसी तस्वीरे माजूद हैं जिनमें ओशो हीरे जरिक ख़डियां और कप्रे पहने दिखते हैं नेकि वो सब के सब कई कहां कोई नहीं जान था टोपी ओशो की खास वेश भूशा का एन इस्सा हुआ करती थी वैसे तो ओशो की हर चीज की वेश भी की बताई जाती है लेकिन चानकार बताते हैं क्योंकि खास सूप्यों में धीरे चड़े रहते थी जाहिए ओशो की वो द्रेस वेश भी की हुआता थी थी लेकिन वो कई कहां कोई नहीं जानता ओशो को अगतर उनके भक्त बेहत महकी खड़ियां गिफ्ट किया करते थी कहते हैं ओशो के हाट जो खड़ियां देख जाती थी वो दूग्याने अप्पी तहे की अनूची खड़ियां हुआ करते थी उसकी एक बज़े तो ये थी क्यूंकि अधिकतर खड़ियां सोने से बरिखोती थी और खड़ियों में बेश्कीमती हीरे चड़े जाते थी जिसकी बज़े से उसकी कीमत करोडों तक पहुँच जाती कई खड़ियों ने तो ओशु के लिए खास पाउर पर ऐसी खड़ियां भी बनाए जो खिर कभी नहीं बनाए गए जाहिर थैं वो खड़ियां विश्कीमती थी इसके अवावा ओशु की इस्तिमाद की होई घड़ियों की कीमत एंटी कलेक्चर्स की लिगाहों में भी विश्कीमती होती थी लेकिन वो तमाम खड़ियां कहां गायत हो गए तो वोई नहीं जानता अक्सर अपने प्रवजनों में ओशु बेश्कीमती चश्में पहने भी दिखाई देते थी कहा जाता है कि ओश्कीमती कीमत भी लाकों में भुआ करती थी तो कि इन चश्मों के फ्रेम में अक्सर धीरे जड़े दिखते थी लेकिन वो जश्चमें अब कहा हैं ये भी कोई नहीं जानता है पोशो की मौत के बाद वो बेश्चीप की खरियां वो रत्म जड़ित दोपी और लातों की कीमत बेश्चमें कहां चले गए कोई नहीं जानता पोशो को करीब से जाने वाले लोग बताते हैं क्योंकि वो तमाब वेश्चीप की सामा ना तो ना अचाना खरायक हो गए थे बाकिक कौन दे गया भर्वान की विरासा है किसने रूट ली पोशो की धरोहत संखा से चुड़े लोगों का आरोख है कि ओशो के ही कुछ भगतों ने ओशो का वो सारा खजाना गायक कर डाला ओशो की वो चीजे बेश कींकी तो थी ही लेकिन अन्तुराश्ची बजानों की कीमत इसले भी जाना थी क्योंकि कभ्यूक का इस्तंबाल भगवान रज्वीश ने किया था वरुण जैन इंडिया न्यूज दिल्मी इस साफ है कि बहस इस पात पर तो हो सकती है क्योशो को लूटा किसे मगर यह था है क्योशो को लूटे तो पाए वेरा रविशनमा को दीजिए जाज़ों का चला कि अद्वान का रववान का रवान का नहीं जैंगे में का अज सकती है कि बहस्तंबाद का चे भी जा है कि बहसेदा झाला को लोगवान का नहीं दो कि बहसे नहीं कि अ झाल